अस्सलाम वालेकुम lovely parents, welcome again to Mumzee Talks. आज के वीडियो में हम बात करेंगे अबाउट CONSTIPATION, जो कि बच्चों को काफ़ी इरिटेट करती है, उसके साथ साथ पेरेंट्स को भी इरिटेट करती है। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी CONSTIPATION एक्चुअली कब होती है और इसके सिम्टम्स क्या-क्या है और आप क्या-क्या प्रिकॉशन ले सकते हैं कि जिससे पहले से ही आप CONSTIPATION को होने से रोक सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। CONSTIPATION एक्चुअली होती है कि जब बच्चा hard stools पास करे या पू करते हुए काफ़ी डिफ़िकल्टी हो, क्रैंकी हो, रोने लगे बच्चा, तो that means बच्चे को CONSTIPATION हो रही है। अगर बच्चा स्टूल पास करते वक्त ब्लड, अ, पास कर रहा है तो that means, a, severe CONSTIPATION हो सकती है और आपको अपने पीडियाट्रिशियन को कंसल्ट करना चाहिए। बच्चों में अगर, अ, CONSTIPATION हो रही है तो आपको यूजुअली वो कितनी बार दिन में, अ, पॉटी करते हैं, अ, रेगुलरली, और अचानक से उनके साथ ऐसा हो रहा है कि वो, अ, अपने रेगुलर टाइम से हटकर वो नहीं कर रहे हैं, अ, तो उसमें आपको ध्यान रखना है। फॉर एग्जांपल, अ, जो एक एक्सक्लूसिवली ब्रेस्ट फेड बच्चा है यूजुअली उसे CONSTIPATION नहीं होती है, क्योंकि मेरा अपना एक्सपीरियंस है कि जब मेरी डॉटर ब्रेस्ट फेड, अ, करती थी तब वो तीन से पाँच बार दिन में पॉटी करती थी, लेकिन जब हमने स्विच किया फार्मूला की तरफ तब उसने, अ, थोड़े सा हार्डर स्टूल्स करने स्टार्ट किए और दिन में एक बार और कभी-कभी दो दिन में एक बार वो करती थी। तो इतना तक नॉर्मल है, लेकिन अगर बच्चा कई दिन तक पॉटी नहीं कर रहा है तो आपको ध्यान रखना चाहिए और इन साइंस को देखना चाहिए कि कहीं बच्चा कॉन्स्टिपेटेड तो नहीं है। सबसे पहले बच्चे का, अ, मूड बहुत ही इरिटेटेड रहेगा, वो खाना खाना नहीं मानेगा और आपको बच्चे के टमी पर हाथ रखकर चेक करना चाहिए कि कहीं उसके टमी पर हार्डनेस तो नहीं है और स्मेली गैस तो नहीं पास कर रहा। तो ये साइंस है कि बच्चे को CONSTIPATION हो सकती है। अगर बच्चा तीन चार दिन में पॉटी नहीं कर रहा है तो आपको ये ये मेजर्स लेने चाहिए ताकि आगे फर्दर CONSTIPATION वर्स ना हो। बच्चे को फाइबर रिच फूड ही दें और बच्चे को हाई वाटर कंटेंट वाला फूड दें, जैसे आप उसको फ्रूट्स दे सकते हो, सैलड दे सकते हो, बच्चे को घर पे बना फ्रूट जूस दे सकते हो। मेक श्योर कि आप बच्चे को हाइड्रेटेड रहें। अगर सिक्स मंथ से कम उम्र का बच्चा हो, देखिए उसमें तो हम ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते, बस, अ, ब्रेस्ट फेड बच्चों को आप हर दो घंटे में फीड कराएं और मेक श्योर कि आप उन्हें अच्छे से फीड करवाएं। फोर मिल्क और हिंड मिल्क दोनों दें। फोर मिल्क मतलब जो स्टार्टिंग में आता है और हिंड मिल्क जो एंड ऑफ, अ, फीडिंग के एंड में जो मिल्क होता है जो काफ़ी क्रीमी और हाई फैट कंटेंट का होता है, उसको पीने से बच्चे एक तो फुलर फील करेगा, सेटिस्फाइड होगा और मोर चांसेस हैं कि उसकी बाउल भी अच्छी हो। अगर फार्मूला फेड बच्चा है तो मेक श्योर कि आप उसका फार्मूला सही रेशियो में बना रहे हो, पानी और पाउडर का कंटेंट बहुत ही इक्वली मेजर में जितना रिकमेंडेड है उतना ही दे रहे हो और टाइम टू टाइम आप उसको फीड करा रहे हो ताकि बच्चा डिहाइड्रेटेड ना हो। बच्चा अगर डिहाइड्रेटेड है तब भी उसको CONSTIPATION हो सकती है। जैसे गर्मियों के टाइम में बच्चे अगर हों, टॉडलर्स हों, पानी नहीं पी रहे हैं तब भी उनको CONSTIPATION हो, हो सकती है। तो मेक श्योर आप इन सारी चीज़ों का ध्यान रखो। प्लस बच्चों को काफ़ी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व करो। अगर बड़े बच्चे हैं तो उनके साथ ऐसा खेलिए जैसे आप उनके साथ फुटबॉल या जिसमें थोड़ी उनकी फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ ज़्यादा हो वैसी गेम्स ज़रूर खेलें, कम से कम आधा घंटा एवरी डे। अगर छोटे बच्चे इन्फेंट्स, न्यूबॉर्न या क्रॉलिंग या प्री क्रॉलिंग वाले स्टेज पर हो, उनके साथ आप ये एक्टिविटी ज़रूर करें। एक तो आ, हल्के हाथों से थोड़ा सा आप ऑयल या विदाउट ऑयल भी हाथ को इस तरह से रब करके, ऑयल आप हल्का सा बेबी ऑयल यूज़ कर सकते हैं ताकि स्मूथली आप उनके टमी पर अराउंड उनके बेली बटन पर ऐसे हल्के हाथों से मसाज करें। Up up and down and down से अप। मेक श्योर आप ज़्यादा प्रेशर ना दो, बहुत ही हल्के हाथों से मसाज करो। उनके कमर के लोअर बैक के एरिया पर हल्का सा मसाज करो और उनके बम पर राउंड एरिया में मसाज करो ताकि उनकी मसल जो है वो रिलैक्स हो जाए और उनके बाउल जो है वो एक्टिवेट हो जाए और पास करने में इजी हो। इसके अलावा आप छोटे बच्चों के साथ, इन्फेंट्स के साथ ये एक्टिविटी कर सकते हो। बहुत ही हल्के हाथों से प्रेशर ना देते हुए उनकी दोनों लेग्स को पकड़ के जिस तरह साइकिल चलाते, साइकिलिंग वाली एक्सरसाइज करवा लो। मेक श्योर कि आप उनका लोअर बैक ज़्यादा अप ना करो जिससे उनकी बोन स्पाइनल जो उनकी कॉर्ड है उनकी बोन पर असर ना पड़े। बस उनकी लेग्स को थोड़ा सा हल्का उठाकर साइकिलिंग वाली पोजीशन, जिस तरह साइकिलिंग कराते हैं वैसे करवाओ ताकि उससे भी बाउल इजीली पास हो जाता है। तो इस तरह से आप छोटे बच्चों के साथ एक्टिविटी कर सकते हो। आपको कंसर्न कब होना चाहिए? अगर बच्चा बहुत ही इरिटेट हो रहा है, बहुत ही क्रैंकी हो रहा है, स्टूल में ब्लड निकल रहा है, तो आपको अपने पीडियाट्रिशियन को कंसल्ट करना चाहिए। वैसे भी it's always a good idea to consult your paediatrician. कहीं भी आपको डाउट हो अपने पीडियाट्रिशियन को ऑलवेज आप अपने कॉन्टैक्ट लिस्ट में रखिए, उनके साथ राब्ता रखो ताकि कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप उन्हें कांटेक्ट करो। बच्चों के मामले में कभी भी हमें डिले नहीं करना चाहिए, कहीं भी हमें थोड़ा डाउट हो we should always consult paediatricians. तो ये था मेरा आज का वीडियो ऑन CONSTIPATION। उम्मीद है आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। मिलती हूँ बहुत जल्दी आपके सामने एक नया वीडियो लेकर, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।